हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाऊंगी Oreo milkshake. इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये पीने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड यम्मी लगती है। ये बच्चे हो या बड़ों सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। आज हम बिल्कुल बाज़ार जैसी थिक Oreo milkshake बनाएंगे घर पर बहुत ही आसानी से। तो चलिए बिना देर के आज की हमारी ये रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने ये दो ओरियो बिस्किट का पैकेट लिया है। तो यहाँ पर हमने ये छोटे वाले लिए हैं, जो दस रुपये वाले ओरियो बिस्किट का पैकेट आती है वही हमने लिए हैं। तो एक पैकेट में पाँच बिस्किट निकलती है, तो हम यहाँ पर दो पैकेट लिए हैं। तो दो में से हम करीब जो है सात से आठ बिस्किट ऐड करेंगे। देखिए ये हमने दूसरा लिया है, हमने आठ बिस्किट ऐड कर दिया। दो बिस्किट हम बचा लेंगे, इसका इस्तेमाल हम लास्ट में करेंगे। और इसी के साथ हम यहाँ पर मीठे के लिए ऐड करेंगे दो से तीन चम्मच के जितना शुगर। आप मीठा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें। और इसके बाद हम यहाँ पर ऐड करेंगे एक गिलास ठंडा ठंडा दूध। तो यहाँ पर दूध हम पूरा अभी ऐड नहीं कर रहे हैं, अभी हमने आधा गिलास ऐड किया है। और इसे हम ब्लेंड कर लेंगे पहले, ताकि बिस्किट शुगर जो है अच्छे से पीस कर मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर हम इसे ब्लेंड कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने इसे कर लिया है ब्लेंड। और अब हम यहाँ पर बचा हुआ सारा जो मिल्क है हम यहाँ पर वापस से ऐड कर देते हैं ये सारा मिल्क। और इसी के साथ हम यहाँ पर ऐड करेंगे दो स्कूप चॉकलेट आइसक्रीम। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो ऐड करें, नहीं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। चॉकलेट आइसक्रीम से हमारी जो milkshake का टेस्ट है और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और इसी के साथ हम यहाँ पर ऐड करेंगे ये चॉकलेट सिरप। अगर आपको एक्स्ट्रा चॉकलेटी फ्लेवर पसंद हो तो ही ऐड करें, नहीं तो आप इसे भी स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पर करीब एक चम्मच के जितना हम ये चॉकलेट सिरप ऐड कर देते हैं। और इसी के साथ हम यहाँ पर ऐड करेंगे दो तीन आइस क्यूब, इसे हम डाल देते हैं। और इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमने इसे कर लिया है ब्लेंड। ये हमारा थिक Oreo milkshake बनकर रेडी हो चुका है। अगर आप थिक milkshake पीना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा और दूध डालकर इसे पतला भी बना सकते हैं। जिस तरीके से आप पीना पसंद करते हैं अपने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसे बना सकते हैं। तो चलिए फटाफट हम इसे सर्व भी कर लेते हैं। तो सर्व करने से पहले हम ग्लास को थोड़ा सा चॉकलेट सिरप सॉस जो भी हो आपके पास इसे इस तरीके से डेकोरेट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें ग्लास के अंदर इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा जो है चॉकलेट सिरप को ड्रिजल करना है। देखिए इस तरीके से, जिससे दिखने में भी ये सुंदर लगेगी और पीने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। तो इस तरीके से हम दोनों ग्लास के अंदर इस तरीके से थोड़ा थोड़ा सा चॉकलेट सिरप डाल लेंगे, चारों ओर फैला लेना है। देखिए इस तरीके से। तो यहाँ पर हमने इसे जो है दोनों ग्लास में डाल लिया है, देख सकते हैं। और अब हम इसमें ठंडा ठंडा ये milkshake पोर कर देते हैं। देख सकते हैं इसकी थिकनेस कितना थिक milkshake बनकर तैयार हुई है। तो यहाँ पर इसके ऊपर हम आइसक्रीम डालकर सर्व करेंगे। आप चाहे तो अगर आपके पास व्हिप्ड क्रीम हो तो आप व्हिप्ड क्रीम भी डाल सकते हैं, या फिर आप सिंपल सी ओरियो बिस्किट को क्रश करके भी ऊपर से डालकर गार्निशिंग कर सकते हैं, या फिर आप चॉकलेट को ग्रेट करके भी गार्निशिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम ऊपर से थोड़ा सा चॉकलेट सिरप डाल देते हैं और एक हम ओरियो का बिस्किट लगा देंगे।
और ऊपर से हम थोड़ा सा चॉकलेट चिप्स डाल देते हैं। मेरे पास ये वाइट वाले चॉकलेट चिप्स थे तो ये इसे हम डालकर गार्निशिंग कर देंगे। तो लीजिए आज की हमारी ये थिक Oreo milkshake बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। इसे बनाना भी बहुत ही आसान है और ये पीने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड यम्मी लगती है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, बिल्कुल दो मिनट के अंदर ये बनकर तैयार हो जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.